दोस्तों 1941 में Pearl Harbor के ऊपर अटैक करके जापान ने अपनी कब्र खोद ली। इसका एंड कैसे हुआ? हिरोशिमा और नागासाकी के ऊपर एटम बम गिराया जाता है, जापान तबाह हो जाता है। बट ये अटैक किया क्यों Pearl Harbor का जापान ने? देखिए 1930s में जब जापान एक्सपेंड हो रहा था, एक प्रोमिनेंट कॉलोनियल ताकत था, इनके पास लैंड ज़मीन ज़्यादा नहीं थी। और जब तक आपके पास लैंड रिसोर्स नहीं है, तब तक आपके पास मिनरल रिसोर्सेज नहीं होंगे। तो चाइना की मंचूरियन प्रोविंस के ऊपर कब्जा कर लिया, ईस्टर्न चाइना के ऊपर कब्जा कर लिया। लेकिन इस कब्जे के चलते यूएस नाराज़ हो रहा था, यूके नाराज़ हो रहा था, इसलिए बहुत सारे एक्सपोर्ट सैंक्शंस लगा दिए गए जापान के ऊपर। तो अब यूएस और यूके बड़े स्केल पे ऑयल नहीं एक्सपोर्ट कर रहे थे जापान को, तो जापान की इंडस्ट्रियल ग्रोथ रुक जाएगी। जापान ने बोला चुप नहीं बैठूँगा, मैं तो फिलीपींस, इंडो मलया और इंडोनेशिया तीनों पे कब्जा कर लूँगा। बट अगर इन जगहों पे अटैक करता जापान तो पक्का यूएस की पैसिफिक फ्लीट रिस्पॉन्ड करती। इसलिए जापान ने सोचा कि इससे पहले यूएस रिस्पॉन्ड करे, हम ही यूएस के ऊपर अटैक कर देते हैं। और Pearl Harbor के ऊपर 1941 में अटैक करके जापान ने अपनी खुद की कब्र खोद ली।